एसे से जेडी का question है मध्ध मधायक बहुलग यह fixes question है यह question इतना जानने के बाद जरूर आएगा मध्ध निकालते कैसे हैं मध्ध किसी भी question में आउसात दिया हुआ रहेगा जितने भी संख्या दिया रहेगा उसको आउसात निकालते हैं लोग उसका हम direct example में चलेंगे 5 15 35 50 75 इसका हम मध्ध निकालते हैं जिसको हम बोलते हैं मीन मीन ग्याद करें ग्याद करें तो इसको हम सबसे पहले sequence कर लेंगे 5 15 35 50 70 इसको हम एट कितना संख्या है 1 2 3 4 5 इसको हम बाई में लिखेंगे 5 इसको पूरा को हम एट का देंगे तो कितना हो जाएगा 70 50 35 15 15 175 इसको हम इसको हम कर देंगे काट देंगे कितना होगा 35 अंसर और एक निकाल देना चाहेंगे कि एक जंपल देना चाहेंगे आगे सब को हम 357 385 35 इसका उसको निकालेंगे त्री फाइब प्लस सेवन प्लस थ्री प्लस एट प्लस फाइब प्लस थ्री प्लस फाइब यह यह तो इसको पॉइंट में भी निकल जाएगा लेकिन यह नहीं कटेगा इसलिए 35 इसलिए अगे चलेंगे माधिका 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 इसको बोलता है मेडियन मेडियन हम लोग कैसे निकालेंगे सबसे पहले तो सबसे छोटा को लिखेंगे इसमें हम इसका definition लिख देना चाहेंगे थोड़ा सा सबसे पहले सोट में लिखेंगे सबसे पहले छोटा से बड़ा में सिक्वेंस कर लेंगे सजा लेंगे सजाने के बाद लिखेंगे हम एक जमपल देना चाहेंगे A, B, C, D, E इसमें हम लोग को माधी का क्या हो रहा है सबसे बीच में देखेंगे माधी का और एक जमपल देना चाहेंगे A, B, C ये माधी का रहा अगर हम A, B, C, D, E, F, G इपन रहेगा तो उसको हम कैसे जानेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 बीच में आ गया अगर अगला देना चाहेंगे तो A, B, C, D, E, F इतने रहेगे तो कैसे करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हम लोग दोनों को ले लेंगे और C, D, Y, 2 करेंगे ये होगा मिडियन समझ मा आ गया होगा आगे चलेंगे बहुलक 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 इसको बोलते हैं मौट मौट जो सबसे ज़्यादा बराने वाली संख्या को बहुलक आते हैं जो जितने ज़्यादा बर लिखा हो उसे बहुलक कहते हैं एक एक जब्पल है 357 385 35 333 का बहुलक ग्याद करे ग्याद करे इसमें बहुलक क्या है बहुलक इसक्वल टू क्या हो जाएगा 3 सबसे अधिक बार आने वाला संख्या इसमें क्या है 3 है पुश करो निधर नेक्स्ट है इसका रिलेशन है मध्यमाध्यक बहुलक का रिलेशन है तो हम बहुलक बरावर निकालेंगे बहुलक बरावर इसको हम मौड कोलते हैं इंग्लिश में लिखेंगे तो ज्यादा सुवीदा होगा 3 into median इसका 6 वर्ड है इसलिए हम लोग इसको हाप करके 3 लिख देंगे और इधर 2 mean है इसमें अलफावेटिकल 4 है इसलिए उसी का हाप करके हम 2 लिख देंगे और यही रहा मध्य मध्य बहुलक का relation जब हम median निकालना चाहेंगे तो मैनस को बहुलक के और लाके median निकाल लेंगे और बाई में कर देंगे और median निकालना रहे तो जश्ट अपोजिट इधर उधर करके relation इसका बहुलक का ग्याद कर लेंगे I hope आप लोगों सबको समझ में आ गया होगा